ये लीजे ले आया आपके संत्रे इतने सारे? अरे मैंने तो तुम्हें सिर्फ 20 रुपए दिये थे हाँ तो 20 के तो लाया हूँ और पूरे 6 लाया हूँ चाचा छे? जी कल शाम तक तो 20 रुपए में सिर्फ 4 दे रहा था अरे दे तो अब भी वो 20 के 4 रहा है लेकिन उन लोगों को जो मुलभाव नहीं करते मैंने मुलभाव किया और मुझे दे दिया चाचा सबको बेवकूफ बनाता है वो खालिज मेया तुमने तो कमाल करती है कमाल कैसे नहीं करता चाचा मैंने उसको जाते ही का के भाईया देख कि मैं 20 रुपे के 6 संत्रे लूंगा वरना लूंगा ही नी उसने का 5 ले ले मैंने का भाई 5 दे रहा है न तो तो 6 दे दे मेरे घर महमान आये हुए हैं और वो भी पूरे 6 6 लोगों के आगे 5 संत्रे कैसे रखूँगा बस मान गया बिचारा और अपनी जान चुड़ाते हुए उसने मुझे 6 संत्रे दे दिया ये संत्रा उसे वापस कर दे क्यों चचप खराब है क्या ये इतना खराब है कि अगर तुम्हें इसके खराबी नजर आ जाए तो तुम नहीं खाओगे और अगर खा भी लोगे तो फौरान उटी करके निकाल दोगे अच्छा उपर से तो अच्छा लग रहा है ऐसी क्या खराबी है इसमें इसमें खराबी नहीं है मगर इसे पाने के लिए जो तुमने जूट वोला है उस जूट ने इसे खराब कर दिया इसे खाकर चायद तुम्हारे जिसम को टाकत मिल जाए मगर अल्ला का नवदा हुआ वो इहतास जो इनसान को अच्छा और बुरा समझने की सलाहियत देता है वो दम तोड़ देगा क्या तुम चाहोगे कि जिन्दगी भर अच्छाई और बुराई में फर्क करने की सलाहियत खो बैटो नहीं चाचा हर्गिस नहीं तो फोरण जाओ और उसे ये फल वापस कर दो और उसे कहो कि ये फल तुमने जूट बोल कर लिया था इसलिए तुम इसे नहीं रख सकते क्या ऐसा नहीं हो सकता कि बिना कुछ कहे मैं ये लोटा दूँ और मुझे शर्मिनदा ना होना पड़े ऐसा कर सकते हो तुम मगर जिस एहसास को तुमने जूट बोलकर जखमी किया है उस पे मरहम नहीं लगेगा जो खुशी तुमें जूट बोलकर इस फल को लाने में हुई है एक बार सच बोलकर इस फल को वापस करो फिर देखो तुमें उस खुशी का एहसास होगा जिसका ना तो तुम अंडादा लगा सकते हो ना मैं लब्दों में डियान कर सकता हूँ जूट नहायद बुरी बला है या ला तु इस उमत को मुनाफिकों की आदत छूट से बचा लीजे भाई साब ले जाओ ले जाओ सस्ते में दे दिया है क्या हुआ भाई साब मेमान बढ़ गए कि आप क्या नहीं वो ये संत्रा ले जाओ भाई साब बहुत अच्छा है ले जाओ अच्छा है मगर ये वो अरे ये वो ये वो क्या भाई साब पहले ही मैंने आपको 20 रुपए में 6 संत्रे दे दिये अब 20 रुपए में मेरी क्या पूरी धुकान लेकर जाओगे क्या ये बात नहीं है मैं ये संत्रा नहीं ले सकता मैने आम से छूट बोला था मेरे घर कोई महमान नहीं आये अच्छा सही कह रहे थे महफूस चाचा ऐसी खुशी का एसास आज से पहले कभी भी नहीं हुआ नसीहा हर बात दलील के साथ